हेलो फ्रेंड्स, इस मी दोस्तों, फुटबॉल के दिगजख खिलारी लियोनल मेशी को कौन नहीं जानता होगा जी हाँ दोस्तों, आज बात करते हैं दिगजख खिलारी लियोनल मेशी के बारे में नेवेल्स और बॉइज अर्जेंटिनियन फुटबॉल क्लब के आजीवन समर्थक मेसी जब 6 साल के थे तब रोसारियो क्लब में सामिल हो गए उनकी गोल स्कोरिंग आइडल रोनालडो लुईस नजारियो डी लीमा पूर ब्राजिलियन फुटबॉलर थे जिसमें मेसी ने उन्हें अब तक का सबसे अच्छा फॉरवर्ड कहा था चोकी मेसी परिवार के रिस्तेदार कैटलोनिया में थे उन्होंने सिटमबर 2000 में बारसी लोना के साथ एक परिक्षण की प्योस्ता करने की मांग की टीम के पहले निर्देशक चार्ली रेक्षेज तुरंत उस पर हस्ताक्षर करना चाहते थे लेकिन निर्देशक मंडल हिच की चाया उस समय यूरोपिय क्लबों के लिए इतनी कम उम्र के विदेशी खिलारियों को साइन करना बहत असमान ने था Messi was born on June 24, 1987 in Rosario, Argentina. Messi shares his birthplace and his birth month with the Argentinian revolutionary Che Guevara. He won the Olympic gold medal along with the Argentinian football team at the 2008 Olympic Games in Beijing. Messi is also the goodwill ambassador of UNICEF. In 2012, Messi became the all-leading scorer for the Barcelona in the club competitions at the age of 24. Lionel Messi currently holds the record of most goals and assists in El Clasico Real Madrid vs Barcelona history. In 2012, Messi broke the record of the most numbered goals scored in the calendar year which was previously held by Gerard Muller. Lionel Messi became his country's all-time top scorer when he scored in the Copa America 2016 semifinal against the United States to take his international tally to 55 goals. 10 August 2020, Messi French club Paris Saint-Germain में सामिल हुए. उन्होंने June 2023 तक की अत्रिक्त वर्स के विकल्प के साथ 2 सालों के समझोते पर हस्ताक्षर किये. Messi ने अपने स्क्वार्ड नंबर के रूप में 30 को चुना, जैसा कि उन्होंने अपने टीनेजर के रूप में पहना था, जब उन्होंने बार्सिलोना के लिए senior debut किया था. उन्होंने कलब के लिए अपनी पहली शुरुवात और UEFA Champions League की शुरुवात 15 सितंबर को कलब भूंग के खिलाफ 1-2 के ड्रॉव से की. मेशी मेड इस senior debut for Argentina in the Fereng Puskas Stadium when he came on the 63rd minute only to be sent off after two minutes for a passive fall against Wilmos 1-Jack who had grabbed his child. मेशी had struck the defender with his arm while trying to shake him off which the referee interpreted as an international elbowing, a contentious decision. दो जाठ्षे, जर्मनी में 20 कप के दोरान मेशी ने सब्रीटूट बैस एपनी शुरुवाती मैशी देखी. फुटबल के मैच में सर्विया और वर्टेंडों के कौन ही जानता होगा. जी हीना दोस्तों, आज बाद करते हैं तिकटूट बन गए जब वह 74 में मिनट में एक विकल्प के रूप में आए. उन्होंने मिन्टों के भीतर अपनी चौथी स्ट्राइक में सहिता की और अपनी 6-0 की जीत में अंतिम गोल किया. जिससे वह टूनामेंट में सबसे कम उमर के स्कोलर और विस्व कप के इतियास में छटा सबसे कम उमर के गोल करने वाली खिलारी बन गए. तेंक्स फौर वच्चिं.